jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में निकलेगी सरहुल और रामनवमी की शोभा यात्रा। Jharkhand में इस बार दो वर्षों के बाद सरहुल और रामनवमी की शोभा यात्रा निकलेगी। इसकी तैयारी राज्य सरकार कर रही है। इसे लेकर मुख्यमंत्री hemant सोरेन ने मुख्य सचिव सुखदेव सिंह को आवश्यक दिशा निर्देश दिए हैं। अब मुख्य सचिव इसके लिए एसओपी जारी करेंगे। इस बार कोविड गाइडलाइन की कुछ पाबंदियों के साथ शोभा यात्रा निकालने की अनुमति राज्य सरकार देगी। इसके तहत मास्क लगाना आवश्यक होगा। साथ ही कोविड गाइडलाइन के तहत भीड़ एकत्रित करने की अनुमति होगी। बताया गया कि एक से दो दिनों में मुख्य सचिव शोभा यात्रा को लेकर एसओपी जारी कर देंगे। चार अप्रैल को सरहुल और दस अप्रैल को रामनवमी का त्यौहार है। दोनों त्योहारों में शोभा यात्रा निकाली जाती है। गंगा नदी में डूबे ट्रक, एनडीआरएफ ने ड्राइवर के शवों समेत ट्रक बाहर निकाला। Jharkhand के साहेबगंज से मनिहारी गंगा घाट आने के दौरान बीते गुरुवार को देर रात मालवाहक जहाज अनियंत्रित हो जाने से जहाज में सवार गिट्टी लदे छह ट्रक पानी में डूब गए थे। इसे लेकर Jharkhand प्रशासन ने साहेबगंज मुफस्सिल थाना में मामला दर्ज कर जांच शुरू की थी। उस वक्त बिहार के कटिहार जिला प्रशासन ने इस मामले से पूरी तरह पल्ला झाड़ते हुए इसे Jharkhand से जुड़ा हुआ मामला बताया था। मगर अब लगभग छः दिन पूरा होने के बाद बिहार के मनिहारी गंगा घाट से एनडीआरएफ की मदद से दो ट्रकों को क्रेन के सहारे बाहर निकाला गया है। Ranchi के स्मार्ट सिटी में Jharkhand के मंत्रियों के बंगले का निर्माण कार्य शुरू। एचईसी स्थित स्मार्ट सिटी में मंत्रियों के बंगलों का निर्माण शुरू हो गया है। दो साल में उनहत्तर पॉइंट नौ जीरो करोड़ की लागत से नौ एकड़ भूमि पर ग्यारह मंत्री आवास तैयार किए जाएंगे। निर्माण के लिए चयनित कंपनी केएमवी ने काम शुरू कर दिया है। दिल्ली की कंपनी मॉस एंड वाइड ने बंगलों का डिजाइन तैयार किया है। बता दें, पर्यावरण, वास्तु और हरियाली का पूरा ध्यान रखते हुए बंगलों का निर्माण होगा। केएमवी ने धार्मिक अनुष्ठान कर निर्माण शुरू कर दिया है। परिसर में पीसीसी कार्य भी शुरू हो गया है। राज्य गठन के बाद पहली बार मंत्रियों के लिए निर्धारित बंगला बन रहा है। फिलहाल राज्य के मंत्री सरकार द्वारा चिन्हित मंत्री पुल के पुराने बंगलों में रहते हैं। जेएसएससी को Jharkhand हाईकोर्ट में फिर मिली चुनौती। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग स्नातक स्तरीय परीक्षा संचालन संशोधन नियमावली 2021 को लेकर Jharkhand हाईकोर्ट में चुनौती दी गई है। प्रार्थी अभिषेक कुमार दुबे व अन्य की ओर से अधिवक्ता कुशल कुमार व अपराजिता भारद्वाज ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की है। याचिका में प्रार्थी ने कहा है कि राज्य सरकार की ओर से लागू जेएसएससी स्नातक स्तरीय परीक्षा संचालन संशोधन नियमावली 21 के कारण वह परीक्षा के लिए आवेदन नहीं कर पा रहे हैं।
Jharkhand के घरेलू कामगारों की स्थिति खराब। Jharkhand में घरेलू कामगारों में 70 प्रतिशत को महीने में मात्र तीन हज़ार रुपये और 10 प्रतिशत को अधिकतम चार हज़ार रुपये का वेतन मिलता है। बाकी 20 प्रतिशत कामगार दो हज़ार रुपये में भी काम करने को विवश हैं। घरेलू कामगारों में 40.9 प्रतिशत शिक्षित हैं। यह आंकड़ा Jharkhand एंटी ट्रैफिकिंग नेटवर्क और स्पार्क Ranchi द्वारा Jharkhand के घरेलू काम करने वालों की स्थिति पर किए गए सर्वे में मिला है। रिपोर्ट में बताया गया है कि 40.9 प्रतिशत में 13.1 को लिखना और पढ़ना आता है, जबकि 22.6 ने पाँचवीं तक, वहीं 3.6 प्रतिशत ने मैट्रिक और 1.5 प्रतिशत ने इंटरमीडिएट की भी पढ़ाई पूरी कर ली है। Jharkhand में सात दिनों में पेट्रोल सात रुपया और डीजल नौ रुपया हुआ महंगा। Jharkhand में पेट्रोल डीजल की वृद्धि लगातार जारी है। तेल कंपनियों ने पेट्रोल और डीजल के भाव में लगातार नौवें दिन बढ़ोतरी कर दी है। एक सौ सैंतीस दिन के विराम के बाद तेल कंपनियों ने 22 मार्च से ही तेल की कीमतों में वृद्धि करनी शुरू कर दी थी। बता दें, राजधानी Ranchi में पेट्रोल और डीजल की कीमत में क्रमशः इक्यासी और चौरासी पैसे की वृद्धि की गई, जिससे पेट्रोल की कीमत एक सौ चार रुपया बाईस पैसा प्रति लीटर हो गया है। वहीं डीजल भी संतानवे रुपया बयालीस पैसा प्रति लीटर पर पहुंच गया है। Jharkhand के मॉडल स्कूलों में होगी संविदा पर शिक्षकों की नियुक्ति। राज्य के उत्कृष्ट व मॉडल स्कूलों में आवश्यकता अनुरूप कॉन्ट्रैक्ट पर शिक्षकों की नियुक्ति होगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने कॉन्ट्रैक्ट पर नियुक्ति होने वाले शिक्षकों का मानदेय भी तय कर पत्र जारी किया है। पत्र के अनुसार प्राथमिक से लेकर प्लस टू तक की पढ़ाई के लिए केंद्रीय विद्यालय की तर्ज पर कॉन्ट्रैक्ट पर शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। राज्य सरकार द्वारा अस्सी विद्यालय को उत्कृष्ट व चौवालीस सौ सोलह विद्यालय को आदर्श विद्यालय के रूप में विकसित किया जा रहा है। शिक्षा विभाग के पत्र के अनुसार प्लस टू विद्यालय के शिक्षकों को सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये, हाई स्कूल शिक्षकों को छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये और प्राथमिक व मध्य विद्यालय के शिक्षकों को इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये मानदेय मिलेगा। शिक्षकों की योग्यता राज्य सरकार की शिक्षक नियुक्ति नियमावली के अनुरूप ही होगी। कोडरमा में महुआ चुनने के दौरान पेड़ की डाली टूटी, एक बच्चे की मौत, दो घायल। कोडरमा के डोमचांच थाना अंतर्गत घरबरिया बार के पास महुआ चुनने के दौरान पेड़ की डाली टूटकर गिर जाने से एक बच्चा की मौत हो गई, जबकि अन्य दो बच्चे घायल हो गए। मृतक की पहचान रौनक यादव, घायल की पहचान अंकित यादव और कौशल यादव के रूप में की गई। सभी का घर घरबरिया बार डोमचांच में है। परिजनों ने बताया कि बुधवार की सुबह घर से 500 मीटर दूर में घरबरिया बार के बाद महुआ चुनने गए थे। धनबाद जोड़ा पोखर हत्याकांड मामला। धनबाद के जोड़ा पोखर से नाबालिग हत्याकांड मामले में पुलिस द्वारा कराया गया पोस्टमार्टम रिपोर्ट में बिसरा एवं विजेनल स्वभाव को चिकित्सकों ने सुरक्षित रखा है। वहीं सड़क जाम कर रहे लोगों को सिंदरी एसपी अभिषेक कुमार ने आश्वासन दिया है कि जल्द ही मामले का खुलासा कर लिया जाएगा।
उन्होंने यह भी कहा है कि ऐसा लगता है कि नाबालिग की हत्या कर शव को तालाब में फेंक दिया गया है और पहचान मिटाने के लिए चेहरे पर रसायन या फिर तेजाब डाला गया होगा। हालांकि इस बात की पूरी तरह पुष्टि पोस्टमार्टम रिपोर्ट मिलने के बाद हो पाएगा कि उनकी हत्या कैसे हुई है। Jharkhand में नौवीं कक्षा के विद्यार्थियों को मिलेगी विशेष पुस्तक। Jharkhand के सभी सरकारी विद्यालयों की नौवीं कक्षा में नामांकित और अध्ययनरत विद्यार्थियों को अनिवार्य पुस्तकों के अलावा विशेष पुस्तक उपलब्ध कराई जाएगी। इन विशेष पुस्तकों में डिक्शनरी, एटलस, सामान्य ज्ञान और ग्रामर शामिल हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इससे संबंधित स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इस प्रस्ताव पर अब मंत्रिमंडल की स्वीकृति ली जाएगी। बता दें, आज होने वाली मंत्रिमंडल की बैठक में इसे रखा जा सकता है। इस योजना का लाभ सभी श्रेणी के विद्यार्थियों को मिलेगा। सरकारी विद्यालय में पढ़ने वाले विद्यार्थियों के बहुआयामी विकास को लेकर राज्य सरकार ने यह निर्णय लिया है। इससे विद्यार्थियों के शैक्षणिक स्तर को बेहतर बनाने के अलावा प्रतियोगी परीक्षाओं हेतु तैयारी करने में मदद मिलेगी। ये विशेष पुस्तकें राज्य बजट से दी जाएगी। Jharkhand में जून माह से एक रुपये किलो मिलेगा फोर्टिफाइड चावल। कुपोषण मुक्त राज्य बनाने के लिए Jharkhand की बड़ी आबादी को अब जून माह से एक रुपये किलो फोर्टिफाइड चावल देने की तैयारी की जा रही है। Jharkhand के उन्नीस जिलों में इस योजना को शुरू किया जाएगा। अभी पायलट प्रोजेक्ट के तहत जमशेदपुर के दो प्रखंड धालभूमगढ़ और चाकुलिया में यह योजना चल रही है, जिसकी सफलता के बाद अब केंद्र सरकार की ओर से इस योजना को उन जिलों में शुरू किया जाना है जहां घनी आबादी है। इन जिलों में Ranchi सहित गढ़वा, चतरा, गिरिडीह, गोड्डा, साहेबगंज, पाकुड़, बोकारो, लोहरदगा, पूर्वी सिंहभूम, पलामू, लातेहार, हजारीबाग, रामगढ़, dumka, खूंटी, गुमला, सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम शामिल है। बता दें, पहली बार आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चे को भी यह चावल उपलब्ध कराया जाएगा। सांसद निशिकांत दुबे पर फर्जी डिग्री विवाद मामला। डिग्री विवाद से जुड़े गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे की ओर से सरकार की बहस का आज Jharkhand हाई कोर्ट में जवाब दिया जाना था। हाई कोर्ट में सांसद निशिकांत दुबे के खिलाफ फर्जी डिग्री मामले में दर्ज प्राथमिकी सहित निचली अदालत की कार्रवाई को निरस्त कर दिया है। यह मामला जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध थी। बता दें, मंगलवार को सरकार की ओर से बहस पूरी कर ली गई थी। सांसद निशिकांत दुबे के खिलाफ एमबीए की डिग्री फर्जी होने का हवाला देकर प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। प्राथमिकी को निरस्त करने की मांग को लेकर निशिकांत दुबे ने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की थी। Ranchi से पंद्रह मवेशियों के साथ पांच गिरफ्तार। Ranchi टाटा रोड में मवेशियों की तस्करी हो रही थी। इसकी सूचना पर नामकुम थाना के पुलिस ने पंद्रह मवेशियों के साथ पांच तस्करों को गिरफ्तार किया है, जबकि तीन वाहन भी जब्त किए गए हैं। तीनों वाहनों में पाँच पाँच की संख्या में मवेशी लदे थे, जिन्हें तस्करी के लिए ले जाया जा रहा था। घटना के संबंध में नामकुम थाना प्रभारी इंस्पेक्टर सुनील तिवारी ने बताया कि रामपुर रिंग रोड के समीप चेकिंग अभियान के दौरान तीन अलग अलग महिंद्रा मालवाहक गाड़ी में पाँच पाँच की संख्या में पशुओं को लादकर Ranchi की ओर से भेजा जा रहा था।
Jharkhand में हीट वेव का असर। Jharkhand के विभिन्न हिस्सों में गर्मी और तेज लू का असर अभी से दिखने लगा है। राज्य में यह पहला मौका है जब मार्च में ही लू चलने लगी हो। मौसम विभाग ने 30 मार्च से हीट वेव चलने को लेकर राज्य के एक दर्जन जिलों में येलो अलर्ट जारी करते हुए लोगों से सावधानी बरतने की अपील की है। गर्मी के कारण राज्य के कई शहरों का तापमान 40 डिग्री के आसपास पहुँच गया है, जो अगले दो से तीन दिनों में दो से तीन डिग्री तक और बढ़ेगा। Ranchi में क्राइम कंट्रोल के लिए मास्टर प्लान। पुलिस मुख्यालय के निर्देश पर Ranchi पुलिस में क्राइम कंट्रोल के लिए मास्टर प्लान तैयार किया है। इसमें अपराधियों की सूची तैयार की गई है। सूची तैयार करने के बाद इन्हें क्रमवार श्रेणी में बांटा गया है, जिसमें अपराधियों के संगठित अपराध करने वाले अपराधियों के तरीके, उनके जेल या बाहर रहने की स्थिति, फरार रहने की स्थिति सहित सभी तथ्यों का उल्लेख करते हुए डाटा तैयार किया गया है। इसमें Ranchi पुलिस की ओर से वर्ष 2022 के लिए नौ अपराधियों के खिलाफ क्राइम कंट्रोल एक्ट की कार्रवाई की गई। इसमें कुख्यात अपराधी और उग्रवादियों को भी शामिल किया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.